नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी 2021 की तैयारी का शुभारंभ करते हैं और जैसा कि मैंने आपसे बताया था कि सबसे पहले हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को व्याख्या के साथ में और पूरी प्रामाणिकता के साथ में हल करेंगे। सामान्य हिंदी के जो छह टॉपिक हैं उनके पांच पांच क्वेश्चंस को, यानी एक वीडियो में, एक लेक्चर में हम 30 प्रश्नों को हल करेंगे और उनके चारों ऑप्शंस पे डिस्कशन करेंगे, जिससे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और उससे जुड़े हुए सभी फैक्ट पता चल जाए। आप जानते हैं कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कई बार जो है रिपीट करके, उनका फॉर्म चेंज करके आपसे पूछा जाता है। और मैं पहले भी कई बार कह चुका हूं कि अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को गलत करते हैं तो ये जो है एक बहुत बड़ी गलती मानी जाती है इस परीक्षा में, क्योंकि पद तो वैसे भी कम होते हैं और कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए सबसे पहले अगर आप हिंदी पढ़ना शुरू कर रहे हैं तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे अपना कमांड कर लीजिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे जब आपका कमांड हो जाएगा, RO pre, RO mains के सभी क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर लेंगे। उसके अलावा सी साइट में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन टॉपिक से, कुछ और परीक्षाओं में भी पूछे जाते हैं। तो लोक सेवा आयोग की जितनी भी परीक्षाएं हैं उनमें जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इन छः टॉपिक से पूछे जाते हैं उन सबको जब आप कवर कर लेंगे उसके बाद ही आपको ये पता चलेगा कि आपने लगभग 50% 60% जो है वर्ड्स को और कोर्स को कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद जो है जो आपको मानक पुस्तकें बताई गई हैं आप उनसे जो है पढ़ाई अपनी स्टार्ट रख सकते हैं और नए नए शब्द, नए नए शब्दकोश के अनुसार जो है आप जो है नए नए शब्दों को हल कीजिए। तो आज जो हम सीरीज शुरू कर रहे हैं उसमें ये पहला लेक्चर है। आज हम 30 प्रश्नों को पूरी व्याख्या के साथ में हल करने जा रहे हैं और इसमें समीक्षा अधिकारी pre, mains, R O A R O, A P O, जितने भी लोक सेवा आयोग की परीक्षाएं हैं सभी के जो है इन छह टॉपिक्स से संबंधित क्वेश्चंस हैं। समीक्षा अधिकारी की टेस्ट सीरीज हमने शुरू कर दी है। जल्दी ही प्रयास है कि समीक्षा अधिकारी का Video Course भी आपके लिए शुरू कर दिया जाए। तो जो लोग टेस्ट सीरीज में इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि टेस्ट सीरीज हमारी डिस्क्रिप्टिव होती है, आप सभी को पता है, तो आप R O A R O pre test लिखकर जो है इस नंबर पर जो है WhatsApp के माध्यम से भेज दीजिए। आपको जो है ये डेमो टेस्ट का लिंक भेज दिया जाएगा। पहले आप डेमो देख लीजिए, फिर इसी तरह से आपको सभी सॉल्व पीडीएफ दी जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में भी ये लिंक दिया हुआ है। और ऐप के माध्यम से ऑनलाइन टेस्ट होता है, सॉल्व पीडीएफ दी जाती है। हर पीडीएफ में हर प्रश्न का पूरी व्याख्या के साथ में, पूरे नोट्स के साथ में, मतलब उसमें इतना हम कंटेंट लिख देते हैं कि वो अपने आप में नोट्स हो जाता है। उस क्वेश्चन को, उससे रिलेटेड टॉपिक को वो पूरी तरह से जो है कवर कर लेता है। तो ये रही प्री की टेस्ट सीरीज के बाद बात। आरओ की जो है जो कोर्स है मेंस का, ये सबसे महत्वपूर्ण है। मैंने पहले भी कहा, उस बात को दोहराऊंगा कि अगर आप समीक्षा अधिकारी हर हाल में बनना चाहते हैं तो आपको आरओ प्री और मेंस दोनों की तैयारी एक साथ लेके चलनी होगी। आखिरी के जब प्री का रिजल्ट आता है तब आपके पास मात्र दो महीने का समय होता है और उस दो महीने में आरओ मेंस का कोर्स कवर करना अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती है, जिसको हम लोगों ने पिछले बैच में भी देखा। इसलिए मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आप सीरियस हैं इस परीक्षा के लिए तो आप हमारे जो है RO/ARO मेंस के बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको जितने भी हिंदी आलेखन से संबंधित टॉपिक है उनकी प्रैक्टिस कराई जाएगी, वीडियो लेक्चर दिया जाएगा, नोट्स दिया जाएगा, टेस्ट होगा, सब कुछ होगा। और आपको इसके लिए इस नंबर पर जो है बात कर लीजिए या जो है RO/ARO मेंस लिखकर भेज दीजिए। ये है जितने भी जो है सेगमेंट हैं वो आपको यहाँ पर लिखे हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। साथ में टेस्ट सीरीज भी दी जाएगी इसमें जो है आपको हिंदी और GS के ऑब्जेक्टिव वाले सेगमेंट के लिए, क्योंकि हम GS जो है इसमें कवर नहीं करते हैं। GS ऑलरेडी आप प्री में पढ़ चुके होते हैं, हिंदी भी पढ़ चुके होते हैं, इसलिए हमारा जो है मेन फोकस होता है आलेखन पर। इसमें पत्राचार, अपठित गद्यांश, पारिभाषिक शब्दावली, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, सामान्य ज्ञान, कंप्यूटर वाला, सामान्य शब्द एवं व्याकरण, हिंदी निबंध और लेखन, इन सब की खूब प्रैक्टिस कराई जाएगी। इंडिविजुअली आप पे जो है फोकस करके जो है आपकी कमियों को दूर कराया जाएगा। बिल्कुल आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप जो है ऑफलाइन क्लास में नहीं हैं। तो और साथ में करंट अफेयर्स की जो हमारी जनवरी से लेके और तब तक की मैगजीन्स हैं वो आपको दे दी जाएंगी, जिससे आपका करंट अफेयर्स शुरू हो जाए, पूरा हो जाए। तो ये पूरे कोर्स का स्ट्रक्चर है। आप ज़्यादा जानकारी के लिए RO/ARO मेंस लिखकर इस नंबर पर WhatsApp से भेज दीजिए। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि समीक्षा अधिकारी प्री और मेंस दोनों के लिए हमारी जो ऑब्जेक्टिव वाला पोर्शन है, हिंदी के छः टॉपिक हैं और मेंस में वो पांच हो जाते हैं, पर्यायवाची उसमें से हट जाता है। उसको कवर करने का बेस्ट तरीका है हमारी हिंदी की e-Book PDF, जिसका लिंक जो है यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। छः सात किताबों का जो है जो मानक पुस्तकें हैं, शब्दकोश हैं, उनका निचोड़ करके और जो उनका मानक जो शब्दावली है उसका आधार बनाकर जो है वो किताब को जो है डिज़ाइन किया गया है। PDF में ही केवल अवेलेबल है, उसका जो है कोई भी प्रिंट वर्जन नहीं आता है, लेकिन प्री और मेंस दोनों के लिए उतना पर्याप्त है। तो चलिए अब आज के टॉपिक पे लौटते हैं, शुरू करते हैं मॉक टेस्ट श्रृंखला को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के बेस पे।
तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं हम जो है, आभ्यंतर का तद्भव शब्द इसमें से कौन सा है? आभ्यंतर आप जानते हैं, आभ्यंतर शब्द का क्या अर्थ होता है? भीतरी, अंदरूनी। तो आभ्यंतर का जो है एक तद्भव शब्द हमको इसमें से देखना है। चार विकल्प आपके सामने है, दस सेकंड का मैं आपको समय देता हूं उत्तर देने के लिए। तो इसमें आपको काफ़ी मिलते जुलते शब्द दिख रहे होंगे। तो आभ्यंतर का जो सही तद्भव शब्द इसमें से क्या होगा? बी ऑप्शन करेक्ट होगा। बाकी शब्दों के बारे में भी जान लेते हैं। बाहर तथा गहरा तद्भव शब्द है जिनके तत्सम क्या हो जाएंगे? बाह्य, बाहर का बाह्य और गहरा का गंभीर हो जाएगा। अगला प्रश्न आ गया आपके सामने, करपट। करपट का तद्भव रूप इसमें से क्या है? काफी आसान प्रश्न है। करपट का तद्भव रूप आपको बताना है। तो करपट का तद्भव रूप क्या हो जाएगा? कपड़ा। कपड़ा के लिए ही हम जो है तत्सम शब्द करपट का प्रयोग करते हैं। और कपूर जो शब्द दिया हुआ था, कपूर का जो है तत्सम क्या हो जाता है? कर्पूर हो जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, बच्चा। बच्चा शब्द का तत्सम हमको यहाँ पर बताना है। चार ऑप्शन है, बच्च, बालक, वत्स या वाल। तो इसमें से सही उत्तर क्या होगा? बच्चा का तत्सम रूप क्या हो जाएगा? बच्चा का तत्सम रूप हो जाएगा वत्स। सी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। इसमें से एक तद्भव शब्द है, यानी तीन तत्सम होंगे, एक ही इसमें से तद्भव शब्द है जिसको आपको छांटना है, वही आपका सही उत्तर होगा। सारे शब्दों पर वन बाय वन हम विचार करते हैं। अग्नि, अग्नि कैसा शब्द है? तत्सम शब्द है। पुष्प कैसा है? ये भी तत्सम शब्द है। सलाका भी तत्सम है। तो तद्भव कौन सा हो गया? चौदह, जो गिनती में आता है चौदह, वो हमारा तद्भव शब्द हो गया। और इस तद्भव का यानी चौदह का जो है तत्सम रूप क्या हो जाएगा? चतुर्दश हो जाएगा। इसके अलावा बाकी तीनों के तद्भव भी हमको जानना जरूरी है। तो अग्नि का क्या होता है? आग होता है। पुष्प क्या क्या होता है? फूल होता है। और सलाका का जो तद्भव शब्द है वो क्या होगा? सलाई हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से एक तत्सम शब्द कौन सा है? तो इसमें से तत्सम शब्द हमको देखना है। घर तद्भव है, कपूत भी तद्भव है, सूत भी तद्भव है। गोपाल शब्द जो है ये क्या है? एक तत्सम शब्द है। तो इस तरह से ए हमारा इसका सही उत्तर हो जाएगा। गोपाल अगर तत्सम है तो इसका तद्भव क्या होना चाहिए? ग्वाल। कोई भी प्रश्न पढ़िए तो उसके बारे में पूरी जानकारी जरूर रखिए। गोपाल का जो है तद्भव ग्वाल हो जाएगा। घर का क्या हो जाएगा? तत्सम गृह हो जाएगा। कपूत का कुपुत्र हो जाएगा। और सूत का तत्सम शब्द जो है सूत्र हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम जो है, मीमांसा।
मीमांसा का सही पर्यायवाची शब्द क्या है? तो सुनने में बड़ा टफ सा वर्ड है, लेकिन अगर इसका आप सही अर्थ जानते होंगे तो आप इसके सही पर्यायवाची तक भी पहुंच जाएंगे। मीमांसा का जो अर्थ होता है विचारपूर्ण कोई निर्णय करने की क्रिया, उसको हम मीमांसा कहते हैं। तो इसमें से उसके लिए जो है कौन सा समानार्थी सबसे सटीक होगा? स्वरूप, सुविज्ञाता, समालोचन या निष्क्रिय। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? समालोचन। सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट होगा। इसके अन्य पर्यायवाची क्या हो सकते हैं? निरीक्षण, विश्लेषण और आलोचना। ये जो है मीमांसा के अन्य समानार्थी शब्द हो सकते हैं। अगला प्रश्न है बिजली। बिजली का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन सा है? बिजली यानी विद्युत। तो बिजली का पर्यायवाची शब्द जो है इसमें से सही कौन सा हो जाएगा? सौदामिनी। बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। सौदामिनी के कई अन्य पर्यायवाची यानी बिजली के कई अन्य पर्यायवाची हैं जो पूछे भी जाते हैं, उनको देख लेते हैं। धनप्रिया, इंद्रवज्र, सौदामिनी, चपला, चंचला, क्षणप्रभा, बिजुरी, ऐरावत, धन, घनवल्लभी, दामिनी, विद्युत, तड़ित, ये सभी जो है पूछे भी जा चुके हैं विभिन्न एग्जाम्स में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? इसी तरह से लक्ष्मी, यमुना, सरस्वती, इन सब के पर्यायवाची पूछे जाते हैं और काफ़ी कंफ्यूजिंग होते हैं वो एग्ज़ाम में जो है, तो इनको आपको बहुत स्पष्ट रूप से याद रखना होगा। लक्ष्मी का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है ये हमको बताना है। तो इसका सही उत्तर होगा डी ऑप्शन। भारती जो है लक्ष्मी का पर्यायवाची ना होके सरस्वती जी का पर्यायवाची होता है। तो भारती क्या है? ये लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है, ये सरस्वती का पर्यायवाची है। लक्ष्मी के अन्य जो है पर्यायवाची कमला, रमा, पद्मा, श्री, इंदिरा, हरिप्रिया, और वहीं पर सरस्वती के पर्यायवाची भारती, वागेश्वरी, वीणापाणि, वागदेवी, ज्ञानदा, महाश्वेता, वागीश्वरी और हंसवाहिनी। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है? कपड़ा का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है ये आपको देखना है। वस्त्र कपड़ा का पर्यायवाची होता है, पट भी होता है। वसन और वासन ये दो शब्द आपको कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, इन्हीं में से आपको पकड़ना है कि कौन सा इसमें से कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है। तो इसमें से वसन जो है ये कपड़ा का पर्यायवाची होता है, लेकिन वासन जो है ये कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है। तो वासन कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है, वस्त्र, पट, वसन ये सभी इसके पर्यायवाची हैं। इसके अलावा चीर, अंबर भी कपड़ा के पर्यायवाची शब्द होते हैं।
अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा मेघ, मेघ मतलब बादल, तो मेघ का पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है? यहाँ पर भी आपको कंफ्यूज करने के लिए शब्द दिए हैं, भले ही आपको आता हो। तो पयोधर ये जो है इसका पर्यायवाची है, जलधर ये भी पर्यायवाची है मेघ का, वारिधर भी पर्यायवाची है। एक शब्द दिया है दामोदर, इस तरह का कोई शब्द नहीं होता है, अगर होता भी है तो वो शब्द होता है दामोदर। तो उत्तर तो हमारा सही हो गया डी। पयोधर, जलधर व वारिधर ये सभी जो है मेघ के पर्यायवाची हैं। अगर हम दामोदर के पर्यायवाची देखें, हालांकि जो है प्रश्न में दामोदर लिखा था जो कि गलत है, इस तरह का कोई शब्द नहीं होता है। तो दामोदर, पीताम्बर, चक्रपाणि, जनार्दन, मुकुंद, गोविंद, कमलकांत, लक्ष्मीपति, उपेंद्र, विष्णु, नारायण, यानी जो है काम सामान्य तौर पे देखें तो ये सभी जो है विष्णु के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न वाक्य एवं वर्तनी अशुद्धि से, यहाँ पर जो है बहुत कंफ्यूजन क्रिएट की जाती है एग्जाम में। इसमें आपको अच्छे से परीक्षण करना है कि इनमें से कौन सा एक वाक्य शुद्ध है। तो वाक्य शुद्धि में जब भी हम चलते हैं तो सबसे पहले हमको वर्तनी शुद्धि पे ध्यान देना चाहिए। पहला काम है आपका कि चारों वाक्यों में देखिए कि कोई शब्द गलत तो नहीं लिखा है, किसी शब्द की वर्तनी तो अशुद्ध नहीं है। अगर आपने वहाँ से पकड़ लिया तो वो सबसे आसान तरीका है। मिष्टान्न शब्द बिल्कुल ठीक है, उसने मिष्ठान्न खरीदा, बिल्कुल सही है। भोजन बहुत गरिष्ठ था, तो भोजन के लिए गरिष्ठ का प्रयोग नहीं होता है, गरिष्ठ का प्रयोग होता है, तो यहाँ पर ये गलत हो गया। पंत जी को षष्ठी पूर्ति पर रूपांबराकृति भेंट दी गई, ये भी जो है गलत है। आप तो अंतर्ध्यान हो गए, अंतर्ध्यान देखिए यहाँ पर साफ साफ गलत लिखा हुआ है। तो इसमें सही क्या है? सही हमारा जो है पहला ऑप्शन मैंने पहले ही बता दिया कि ये सही है। अब इसमें थोड़ा सा जान लीजिए, मिष्ट उसने मिष्टान्न खरीदा, ये शुद्ध वाक्य है। शेष विकल्प जो अशुद्ध थे, गरिष्ठ और गरिष्ठ दोनों ही व्याकरण की दृष्टि से तो सही हैं, क्योंकि गरिष्ठ को भी सही माना गया है, गरिष्ठ को भी सही माना गया है जो है कई पुस्तकों में। लेकिन इसमें एक अंतर है कि भोजन के संदर्भ में जब हम बात करते हैं तब गरिष्ठ का प्रयोग यहाँ पर जो है ज़्यादा सही नहीं माना जाता, इसीलिए मैंने बी ऑप्शन को सही नहीं माना है। फिर विकल्प डी में जो अंतर्ध्यान शब्द है वो क्या है? अशुद्ध है। इसका शुद्ध शब्द क्या होता है? अंतर्ध्यान। इस तरह से जो है इसको लिखा जाता है।
अगला वाक्य देखते हैं, कौन सा इसमें से शुद्ध है, ये हमको बताना है। चारों वाक्यों में से ध्यान से पढ़िए। मैंने बाजार से सामान खरीदा, उसने बाजार नहीं जाना है, हम तो आपको बता दिए थे, मुझे अपने गुरु के ऊपर श्रद्धा है। तो गुरु के ऊपर ये जो है यहाँ पर प्रयोग गलत है। हम तो आपको बता दिए थे, ये पूरी लैंग्वेज ही यहाँ पर गलत है। उसने बाजार नहीं जाना है, जबकि यहाँ पर क्या आना चाहिए था, उसको बाजार नहीं जाना है। तो इस तरह से ए ऑप्शन हमारा सही है, मैंने बाजार से सामान खरीदा, तो हमारा विकल्प ए सही हो गया, मैंने बाजार से सामान खरीदा। चलिए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? अब यहाँ पर थोड़ा सा जो है आपको ध्यान देना होगा कि विद्या शब्द के बारे में ही चारों हैं। विद्या श्रेष्ठ धन होती है, विद्या श्रेष्ठ धन होता है, विद्या श्रेष्ठ यहाँ पर टा का प्रयोग किया गया, धन मानी जाती है, तो यहाँ पर सीधे सीधे तो इस जो है वर्तनी ही अशुद्ध है। विद्या श्रेष्ठ धन नहीं होती है, ये भी गलत है, क्योंकि विद्या के लिए प्रयोग किया जाता है, धन होता है, विद्या श्रेष्ठ धन होता है। यहाँ पर जो है बी ऑप्शन सही है, बाकी जो है सब गलत हैं। अगला प्रश्न देखेंगे हम जो है, निम्नलिखित में से एक शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो यहाँ पर भी सबसे पहले हमको विचार करना चाहिए कि इसमें से स्पेलिंग मिस्टेक हमको यानी वर्तनी की अशुद्धि छांटनी है। अहिल्या शब्द क्या सही लिखा है? नहीं लिखा है, बिल्कुल गलत है। निरपराधी शब्द क्या सही है? गलत है, इसका निरपराध होना चाहिए। संवाद शब्द पे ध्यान दीजिए, संवाद सही लिखा है क्या? गलत लिखा है। तो हमारा सही क्या हो गया? अग्नि प्रज्वलित हो रही है, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया। अहल अहिल्या की जगह क्या शुद्ध होना चाहिए? अहल्या होना चाहिए। इसी तरह से निरपराधी की जगह क्या सही होना चाहिए? निरपराध सही होना चाहिए। और संवाद का शुद्ध जो है वर्तनी क्या होगी? संवाद, इस तरह से लिखा जाएगा। तो अगर आपकी वर्तनी की तैयारी अच्छी है, वर्तनी पर आपकी पकड़ अच्छी है, तो आप जो है वाक्य वाले प्रश्नों को आसानी से हल कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न आ गया। यहाँ गन्ने का ताज़ा रस बिकता है, यहाँ ताज़े गन्ने का रस बिकता है, यहाँ गन्ने का रस, ताज़ा गन्ने का रस यहाँ बिकता है तीसरा, और ताज़ी गन्ने का रस यहाँ बिकता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पदक्रम की गलती है, कहीं पर जो है लिंग संबंधी गलती है, तो उन सबको हम हटा देते हैं। यहाँ ताज़े गन्ने का रस बिकता है, गलत। ताज़ा गन्ने का रस यहाँ बिकता है, ताज़ी गन्ने का रस यहाँ बिकता है, यहाँ गन्ने का ताज़ा रस बिकता है। ए ऑप्शन जो है यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न वन वर्ड से यानी वाक्यांश के लिए एक शब्द से आ गया, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो, इसके लिए एक शब्द सही क्या होगा? जिसकी ग्रीवा सुंदर हो, तो जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उसके लिए सही शब्द है सुग्रीव। बी ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट होगा। जो पृथ्वी से संबद्ध हो उसमें भी था जो है पार्थिव शब्द था, तो उसकी व्याख्या यहाँ पर है कि जो पृथ्वी से संबद्ध हो उसको हम पार्थिव कहेंगे। अगला प्रश्न, जिसका अनुभव इंद्रियों के द्वारा ना हो सके, तो जिसका अनुभव इंद्रियों के द्वारा ना हो सके उसके लिए एक शब्द कौन सा है? अतीन्द्रिय। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न देखेंगे, वाक्यांशों और उनके लिए प्रयुक्त शब्दों के निम्नलिखित युग्मों में से सही युग्म का चयन कीजिए। जो स्त्री अभिनय करे वो अभिनेता कहलाएगी, गलत अभिनेत्री कहलाएगी। जो व्याकरण को जानता हो उसके लिए व्याकरणिक शब्द गलत है, व्याकरण होता है। आँखों से परे जो होगा वो प्रत्यक्ष नहीं होगा, अप्रत्यक्ष होगा। लौट कर आया हुआ प्रत्यागत, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। जो गलत है उनको जान लीजिए। जो स्त्री अभिनय करे अभिनेत्री, जो व्याकरण जानता हो व्याकरण, आँखों से परे उसके लिए एक शब्द परोक्ष भी हो सकता है या अप्रत्यक्ष भी हो सकता है। अगला प्रश्न देखेंगे, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए एक शब्द निम्नलिखित में कौन सा है? विदुषी, अलक्ष्या, असूर्यम पश्या, शास्त्रज्ञा। चलिए सही उत्तर बताइए जल्दी से। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी आंसर जो है इसका करेक्ट है। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए असूर्यम पश्या एक शब्द है। अब इसको दो तरह से लिखा जाता है, आपने विभिन्न किताबों में देखा होगा। तो असूर्यम पश्या आधा माँ यहाँ पर आता है और असूर्य पश्या ये भी आपको लिखा हुआ मिल जाएगा किताबों में। तो जो असूर्यम पश्या है यानी जिसमें आधा माँ आता है, ये एक संस्कृत शब्द है। वहीं पर असूर्य पश्या जो है हिंदी शब्द है, अतः दोनों ही ये जो है शब्द सही हैं। फिर कुछ और विकल्प दिए थे, विदुषी। विदुषी किसके लिए प्रयोग किया जाएगा? जो स्त्री किसी को अच्छी तरह से जानती हो वो विदुषी हो गई, और जो स्त्री शास्त्र की ज्ञाता हो उसके लिए एक शब्द है शास्त्रज्ञ। अगला प्रश्न देखेंगे, अज्ञ का अर्थ क्या है? यानी आपको जो है इसमें एक शब्द दिया है उसके लिए एक वाक्यांश चुनना है। तो अज्ञ का अर्थ इसमें से क्या है? जो सब कुछ जानता हो, जो कुछ भी ना जानता हो, जो बहुत जानता हो या बहुत थोड़ा जानता हो, और जो जानता भी हो और नहीं भी जानता हो।
तो अज्ञ शब्द से आपको क्या आता है? अज्ञानी याद आता होगा। अज्ञ से बनने वाला शब्द क्या है? अज्ञानी, यानी जो कुछ भी ना जानता हो। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। तो जो कुछ भी ना जानता हो वो अज्ञ है, जो सब कुछ जानता हो उसे सर्वज्ञ कहते हैं, और जो बहुत कम जानता हो उसके लिए एक शब्द क्या है? जो थोड़ा जानता हो, अल्पज्ञ। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्राची। प्राची का विपरीत शब्द क्या होगा? तो प्राची का विपरीत शब्द जानने के लिए आपको इसके मीनिंग पता होना चाहिए कि प्राची होता क्या है। तो प्राची शब्द जो होता है ये संस्कृत में पूर्व या पूरब दिशा के लिए प्रयोग किया जाता है। तो हमको इसका उल्टा निकालना है, यानी जो है पश्चिम से संबंधित कोई शब्द देखना है जो इसमें से दिया हो। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? प्रतीची। प्रतीची जो है संस्कृत में प्रयोग किया जाता है पश्चिम दिशा के लिए। तो प्राची का विपरीतिक शब्द, विपरीतार्थक शब्द प्रतीची हो जाएगा। पूर्व या पूरब दिशा को संस्कृत में प्राची कहते हैं और स्पष्ट है प्राची का विलोम पश्चिम दिशा में कोई संस्कृत शब्द होगा उसके लिए यूज किया गया है प्रतीची। समष्टि का विलोम शब्द क्या है? समष्टि का विलोम चार ऑप्शन आपके सामने हैं, विशिष्ट, व्यष्टि, अशिष्ट, अपुष्टि। तो इसमें से सही उत्तर क्या हो जाएगा? समष्टि का विलोम हो जाएगा व्यष्टि। बी ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट होगा। विशिष्ट का जो है विलोम क्या हो जाएगा? सामान्य। अशिष्ट का जो है शिष्ट हो जाएगा और अपुष्टि का जो है पुष्टि हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म कौन सा गलत है? यानी शब्द और उसके विलोम शब्द दिए गए हैं युग्म बनाकर, तो इसमें से हमको छांटना है कि इसमें से गलत कौन सा है। विधि का निषेध हो जाएगा, आवाहन यानी किसी को बुलाना, ज़्यादातर ईश्वर के लिए प्रयोग करते हैं, विसर्जन विसर्जित कर देना, उनको अपने से अलग कर देना, ये भी सही है। अमीय मतलब अमृत, हलाहल मतलब विष। तो गलत क्या हो गया? आग्रह विग्रह, ये जो है गलत हो गया। विग्रह का जो है विलोम क्या होना चाहिए? विग्रह का होता है समास, और आग्रह का विलोम जो है क्या होना चाहिए? दुराग्रह होना चाहिए। तो इस तरह से आग्रह विग्रह आपस में विलोम शब्द नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ये भी विलोम से संबंधित है। विलोम शब्द की दृष्टि से निम्नलिखित में से सही युग्म की हमको पहचान करनी है, यानी जिसमें शब्द और विलोम के युग्म सही दिए हुए हैं। चार ऑप्शन है आपके सामने, आकीर्ण विकीर्ण, इप्सित अभीप्सित, आदृत निरादृत, दोष और सदोष। तो इसमें से ध्यान से पढ़िए और आपको उत्तर मिल जाएगा। तो इसमें से आकीर्ण का क्या विलोम शब्द विकीर्ण होता है? बिल्कुल नहीं होता है।
ईप्सित का अभीप्सित नहीं होता है, अनीप्सित होता है। दोष का सदोष नहीं होता है, दोष का जो है विलोम क्या होना चाहिए? गुण होना चाहिए। तो इस तरह से सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। आदृत का निरादृत, तो आदृत का निरादृत हो गया सही। ईप्सित का विलोम अनिप्सित होगा जैसा मैंने आपको बताया, और दोष का विलोम क्या होगा? गुण होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, आविर्भूत का सही विलोम शब्द क्या है? तो हो सकता है आपको ये पता हो, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि आविर्भूत है क्या, क्योंकि जब तक हमको मीनिंग नहीं पता है किसी शब्द की और विशेषकर इस तरह के टफ वर्ड्स की, तब तक हम सही विलोम तक नहीं पहुंच सकते हैं। तो आविर्भूत का अर्थ क्या होता है? जो पैदा हुआ हो या जिसने जन्म लिया हो या जो सबके सामने हो या सामने आया हुआ हो। तो इतने सारे जो है सेंस में इसका यूज़ करते हैं। तो आविर्भूत का जो है विलोम शब्द क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन तिरोभूत। सी ऑप्शन इसका जो है बिल्कुल करेक्ट है। बाकी बाकी विकल्पों पर विचार करते हैं। अनास्था दिया था तो उसका आस्था हो जाएगा। इसी प्रकार एकता का अनेकता हो जाएगा। अतिवृष्टि का जो है अनावृष्टि हो जाएगा। सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में आपको चंचल शब्द जो है क्या है उसके बारे में बताना है। तो बालक की यहाँ पर विशेषता बताई जा रही कि वो कैसा है, स्वभाव से चंचल है। तो ये एक विशेषण हुआ निश्चित रूप से चंचल शब्द, और ये चार विशेषण आपके दिए हैं, चार प्रकार: विधेय विशेषण, गुणवाचक, सार्वनामिक और प्रविशेषण। इनमें से आपको सही उत्तर चुनना है कि किस तरह का ये विशेषण है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? ये उसके गुण धर्म की बात कर रहा है, इसलिए गुणवाचक विशेषण हो गया। बी ऑप्शन जो है यहाँ पर करेक्ट है। तो जो विशेषण शब्द किसी व्यक्ति या वस्तु के गुण, दोष, रंग, आकार, अवस्था, स्वभाव, स्थिति, दशा, गंध, स्पर्श, स्वाद आदि का बोध कराए, उसको हम क्या कहते हैं? गुणवाचक विशेषण कहते हैं। यहाँ पर जो चंचल शब्द है ये कैसा है? ये एक गुणवाचक विशेषण ही है। अगला शब्द अभी एक रिसेंट एग्जाम से यानी 2020 के ही में हुए संपन्न एग्जाम से है। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? अब यहाँ पर थोड़ा सा विवाद है, आयोग ने तो अपनी प्राथमिक उत्तर कुंजी दे दी है, लेकिन अभी जो रिवाइज्ड आंसर की है उसके बारे में ऑब्जेक्शन तो सबमिट हुए हैं, लेकिन उसके बारे में कुछ पता नहीं है। तो मानसिक विशेषण जो है किस मूल शब्द से बना है? तो आयोग का उत्तर क्या है? आयोग का उत्तर इसमें है बी, मानस से जो है मानसिक बना है आयोग के अनुसार। लेकिन यहाँ पर जो है थोड़ा सा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन क्यों है? क्योंकि अगर हम हरदेव बाहरी साहब की बुक देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इक प्रत्यय में दिया गया है कि मनस से मानसिक बनता है। मनस में इक प्रत्यय लगता है और बनता है मानसिक। वहीं पर उन्हीं की बुक में जो है आप देखेंगे दूसरी जगह तो लिखा हुआ है मानस से मानसिक बनता है। ये जो है विशेष विशेषण वाले ही चैप्टर में है। तो मनस और मानस आधे सा का जो फर्क है उस, उसके कारण जो है ये प्रश्न थोड़ा सा विवादित हो जाता है। लेकिन फिलहाल हम ये मान के चलते हैं कि ये मानस शब्द से बना हुआ मानसिक शब्द है। आगे जब आयोग की कभी रिवाइज आंसर की आएगी तो इसको देखेंगे। तो फिलहाल जो है बी ऑप्शन को जो है लोक सेवा आयोग ने सही माना है। आगे चलते हैं चारित्रिक। चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा है, यानी चारित्रिक जो है ये किससे बना हुआ शब्द है? तो चारित्रिक शब्द जो है किससे बनेगा? चरित्र से। ए ऑप्शन जो है इसमें करेक्ट हो जाएगा। चरित्र मूल शब्द है और इसका विशेषण शब्द जो है चारित्रिक होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से वह वाक्य छांटिए जिसमें क्रिया विशेषण का प्रयोग किया गया है। क्रिया विशेषण आप जानते हैं, ऐसे विशेषण शब्द जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उनको हम क्रिया विशेषण कहते हैं। तो ये चारों वाक्यों में अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें क्रिया विशेषण केवल एक ही में प्रयोग हुआ है, वो वाक्य है डी, तुम जी जान लगाकर पढ़ रहे हो। तो यहाँ पर पढ़ने के बारे में कहा गया है कि कैसे पढ़ रहे हो, जी जान लगाकर पढ़ रहे हो, यानी क्रिया की विशेषता बताई गई है। क्रिया यहाँ पर क्या है, पढ़ना, और उसके बारे में बताया गया है कि किस तरह से पढ़ रहे हैं, जी जान के साथ पढ़ रहे हैं, जी जान लगाकर पढ़ रहे हैं। तो यही जो है क्रिया विशेषण है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। विकल्प जो है बी में काली और काली विशेषण का प्रयोग हुआ है। विशेषण देख लीजिए यहाँ पर, वह काली गाय घास चर रही है, तो यहाँ पर काली हो गया। और फल की विशेषता बताई गई है कि वो खट्टा है, तो यहाँ पर जो है खट्टा विशेषण हो गया। अगला प्रश्न देखें, इतिहास शब्द से विशेषण शब्द कौन सा बनेगा? इतिहास क्या है, एक विशेष शब्द है, इससे अगर हमको विशेषण बनाना हो तो क्या बनेगा? अब यहाँ पर आपको वर्तनी की शुद्धि के बारे में भी पता होना चाहिए, तभी आप सही तक पहुँच पाएंगे, क्योंकि ऐतिहासिक और ऐतिहासिक ये दो शब्द हैं जो मिलते जुलते हैं, जिन जो पढ़ने में लगता है कि ये दोनों शब्द जो है इतिहास से मिलकर बने हैं, लेकिन इसमें से वर्तनी की दृष्टि से सर्वथा शुद्ध हो जाएगा ऐतिहासिक।
ऐतिहासिक शब्द जो है इस इतिहास के का विशेषण शब्द है। तो दोस्तों इस तरह से आज हमने 30 प्रश्नों को जो प्रीवियस ईयर्स के हैं उनको सॉल्व किया। अगर कहीं पर कोई कंफ्यूजन होती है तो उसको हम अगले जो है वीडियो में, अगले लेक्चर में सबसे शुरुआत में डिस्कस करेंगे। इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कई सारे प्रश्न ऐसे भी हो सकते हैं जिनमें मतांतर होता है आपके सोचने में और आयोग ने जो उत्तर दिया है। तो यहाँ पर जो भी आपको बताया जा रहा है वो आयोग के दिए हुए उत्तर को भी बताया जा रहा है, लेकिन उसका भी जो है परीक्षण करके बताया जा रहा है प्रामाणिकता के साथ में। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नमस्कार, धन्यवाद।